और संत विवश होकर के, दुखी होकर के और आत्मदाह करने को मजबूर हो जाते हैं और वो आत्मदाह कर लेते हैं।
जब जब इस सृष्टि में संतों ने आत्मदाह किया, प्रलय आ गई। अब सरकारों पर प्रलय आएगी या कैसी प्रलय होगी?
अब प्रलय का कोई एक रूप नहीं होता है। पर।
राधे राधे। policekiaawaz news हमेशा से उन मुद्दों पर काम करती आई है जो समाज से जुड़े हुए हैं, जो इस देश से जुड़े हुए हैं, इस सिस्टम से जुड़े हुए हैं और उसी को लेकर के आज हम खड़े हैं वृंदावन में। वृंदावन में ये परिक्रमा मार्ग है, वहाँ पर संतों ने आज विजयदास महाराज के बारे में आप सभी ने मीडिया के जरिए सुना होगा कि जिन्होंने एक पर्वत को बचाने के लिए, जहाँ भगवान श्री कृष्ण ने क्रीड़ा की थी, उसको बचाने के लिए आत्मदाह कर लिया। इसी सिलसिले में यहाँ पर कुछ संत हैं, इनसे बात करते हैं कि क्या था वो हादसा, क्या था वो कारण कि विजयदास महाराज को आत्मदाह करना पड़ गया और ऐसी जो सोती हुई सरकारों को किस तरह से हम जगा सकते हैं जो समाज के लिए गद्दियों पर बैठते हैं लोग, लेकिन उस समाज के लिए काम करने से डरते हैं वो, आखिरकार ऐसा क्यों? महाराज शुभ नाम आपका।
श्री महंत राम स्वरूप दास ब्रह्मचारी।
महाराज, जैसा कि अभी देख रहे हैं हम लोग कि एक संत विजयदास जी महाराज थे जिन्होंने राजस्थान बॉर्डर पर आत्मदाह कर लिया। आखिरकार ये नौबत आई क्यों संतों को?
ये मात्र एक दिन का कोई क्षणिक आवेश नहीं था, बल्कि लगातार पाँच सौ इक्यावन दिन तक पहाड़ों का जो कटान हो रहा है, पहाड़ों में जो खनन हो रहा था, वो पहाड़ जो ब्रज का गौरव है, भगवान श्री कृष्ण की क्रीड़ा स्थली रहे हैं और जिन पहाड़ों में भगवान श्री कृष्ण की उपस्थिति श्रद्धालुओं को प्रतीत होती है, महसूस होती है और भगवान की उस लीला भूमि को बड़े श्रद्धा भावना से संत ही नहीं अपितु पूरा देश का भक्त समाज निहारने के लिए जाता है। और उन पहाड़ों का जब कटान होने लगा तो संतों ने इसके खिलाफ सरकार से आवाज़ उठाई कि ये बहुत गलत है, पहाड़ों का कटान नहीं होना चाहिए। सरकार ने नहीं सुना, लगातार पाँच सौ इक्यावन दिन तक वो आंदोलन जारी रहा। फिर भी सरकार ने उस पर किसी प्रकार से ध्यान नहीं दिया, संतों से कोई वार्ता नहीं की, संतों की कोई सुनवाई नहीं की। आखिर में संत दुखी होकर, क्षुब्ध होकर के और आत्मदाह की घोषणा करते हैं। आत्मदाह की घोषणा करने के पश्चात भी ये ऐसी निकम्मी और निठल्ली सरकार वो विधर्मी सरकार संतों को वहाँ पर पूछने के लिए नहीं जाती कि आप आत्मदाह क्यों करने जा रहे हैं, और संत विवश होकर के, दुखी होकर के और आत्मदाह करने को मजबूर हो जाते हैं और वो आत्मदाह कर लेते हैं। ये पूरे ब्रज की ही नहीं अपितु समस्त हिंदू समाज के लिए एक कलंक है कि एक संत सामूहिक एक मांग लेकर के, संत का कोई अपना व्यक्तिगत हित नहीं था, व्यक्तिगत स्वार्थ नहीं था, व्यक्तिगत लाभ नहीं था, समस्त हिंदू समाज के लिए उन्होंने ये बलिदान दिया। लेकिन निकम्मी सरकारें इस तरह से संतों की आवाज़ को जब नहीं सुनती हैं तो निश्चित रूप से उनके बुरे दिन आते हैं।
महाराज, मैं एक चीज़ यहाँ पर रोकूंगा आपको। जैसे आपने कहा कि संत का कोई हित नहीं होता, वाकई संत का कोई हित नहीं था। उस पहाड़ को सुरक्षित रखने में उनका कोई हित नहीं था। उनका हित था तो सिर्फ और सिर्फ ब्रज नगरी को सुरक्षित करने का। लेकिन ऐसी कुछ सरकारें हैं जिन्होंने कान में तो रुई लगा रखी है और आंखों पर बांध रखी है पट्टियां। मैं हर बार यही कहता हूं कि ये गूंगी बहरी सरकारें हैं और जो गद्दी पर बैठ करके सिर्फ और सिर्फ इस जनता का शोषण करते हैं और अपने हित के लिए और उन माफियाओं के आगे बिके हुए हैं, माफियाओं के आगे कि ऐसे संतों को, ऐसे संतों को आखिरकार आत्मदाह करना पड़ता है। और आत्मदाह जब होता है ना, अगर कोई संत आत्मदाह करता है, जिस सरकार में करता है, आप समझ लीजिए कि उस सरकार के बुरे दिन आ गए। चाहे वो सतयुग हो, द्वापर हो या त्रेता हो, जब जब संतों ने आवाज़ उठाई है या संतों पर कोई भी आक्रमण हुआ है तो भगवान ने अवतार लिया है। ऐसे ही अब ये कलयुग है, कलयुग में महाराज क्या भगवान अवतार नहीं लेंगे ऐसे दुष्टों के लिए? उस जमाने में वो राक्षस थे और इस जमाने में ये राक्षस हैं। क्या मैं गलत तो नहीं कह रहा हूं?
भगवान हमसे कहीं दूर नहीं है और भगवान सारे जनमानस के अंदर एक ऐसी भावना का संचार करते हैं कि वो जन भावनाएं ही भगवत रूप प्राप्त करके, भगवत रूप में खड़ी होकर के और ऐसे आतताइयों का सामूहिक संहार करती हैं। और इन सरकारों का सामूहिक संहार है इनको सत्ता से बेदखल कर देना। इनको सत्ता से बेदखल करने के लिए आम जन के हृदय में भगवान की प्रेरणा जागृत हो रही है और निश्चित है कि थोड़े समय की ये सरकार मेहमान है और इसका अंत निश्चित है और इसका अंत ही इसका वध है। उस वध को करने के लिए परमात्मा कोई साक्षात स्वरूप लेके आने की आवश्यकता नहीं है। हम सबके अंतःकरण में निवास करने वाला परमात्मा हम सबके अंतःकरण के द्वारा ही इनको बाधित करवाएगा, इनका वध करवाएगा और इनका संहार करवाएगा। और मैं बिल्कुल निश्चित रूप से और शपथ पूर्वक कहता हूँ कि इस बार राजस्थान में इनका समूल नाश होना है। और जो अभी तक का क्रम रहा करता था कि एक बार ये एक बार वो, अब ये एक बार ये एक बार वो का क्रम भी खत्म होगा और ये ऐसी आतताई सरकार दोबारा, ऐसी आतताई पार्टी की सरकार दोबारा राजस्थान में सत्ता में नहीं आएगी।
ये संतों का श्राप द्वापर त्रेता और मैं हमेशा युगों की जब बात करता हूँ ना, तो समझ लियो उस टाइम पे जब ऐसे संत श्राप देते थे ना तो विनाश निश्चित था, और वैसा ही विनाश अब इन राजनेताओं का तैयार हो रहा है। बेशक कलयुग है, कलयुग में कहते हैं आताताई अपने चरम पर होते हैं, और जब चरम पे होते हैं ना तो इनके रूप में, इन संतों के रूप में भगवान प्रकट होते हैं। और जब इन्होंने अस्त्र उठा लिए ना तो बचाने वाला तुम्हें मिलेगा नहीं इस जमीन पर। ऐसे ही हमारे यहाँ पर कुछ हिंदू विश्व विश्व हिंदू परिषद से भी लोग हैं। विश्व हिंदू परिषद हमेशा हिंदुत्व की बात करता है, हिंदुत्व को लेकर के बात तो करते हैं, क्या हम अपने अस्तित्व को बचा रहे हैं कहीं या नहीं बचा रहे? सिर्फ हम कागजों में ही सिमट को तो नहीं रह गए महाराज। एक संत ने आत्मदाह कर लिया, इससे बुरा दिन शायद हमें देखने को दोबारा नहीं मिलेगा। संत का आत्मदाह करना अर्थात घोर कलयुग, आताताईपना, राक्षसपना, ये तो रावण और कंस को भी पीछे छोड़ गई सरकारें। क्या कहेंगे?
देखिए, <clears throat> विश्व हिंदू परिषद हमेशा से हिंदुत्व का काम कर रहा है, संस्कृति की रक्षा का काम कर रहा है। और आपने पहले भी गत में भी देखा होगा कि विश्व हिंदू परिषद ने बड़े-बड़े आंदोलन किए हैं हिंदुत्व की रक्षा के लिए, धर्म की रक्षा के लिए। राम सेतु आंदोलन हुआ, राम जन्मभूमि आंदोलन हुआ, या, या श्राइन बोर्ड का अमरनाथ जी का आंदोलन हुआ। बड़े-बड़े आंदोलनों का नेतृत्व विश्व हिंदू परिषद ने किया है और उसके सुखद परिणाम हमारे सामने हैं। अगर ये विधर्मी सरकार, राजस्थान की सरकार ने जिस तरीके से भारतीय संस्कृति यानी ब्रज भूमि को, उस पर्वत श्रृंखला को नष्ट करने की योजनाबद्ध तरीके से वहाँ पर खनन चल रहा है और उसको समाप्त प्राय करने के लिए वो अपना प्रयास कर रही है, लेकिन विश्व हिंदू परिषद कभी उसको सफल नहीं होने देगा। और जो भी हमें कर, करना पड़ेगा, हम संतों के साथ अपनी जान मान आन सब लगा देंगे। और हम गहलोत सरकार को भी हम चेतावनी देना चाहते हैं कि वो या तो इस खनन को बंद करे, नहीं तो अपने परिणाम के लिए तैयार हो जाए।
खनन को बंद क्यों करें? उन्हें तो करोड़ों रुपए महीने मिलते हैं, जब पैसे आते हैं तो खनन क्यों बंद करेंगे? उसके लिए रूप क्या, रेखा क्या है? आखिरकार विश्व हिंदू परिषद किस हद तक जा सकता है संतों के साथ?
गहलोत सरकार को हम इसलिए चेतावनी दे रहे हैं कि ब्रजभूमि है, ब्रजभूमि भौगोलिक जो संरचना है उससे हाथ न लगाए, हाथ जल जाएंगे। हम उसको और चेतावनी देना चाहते हैं कि संतों पर इस प्रकार के जो संतों पे जो, जो संत, एक संत ने अपना आत्मदाह के लिए अपने आप को आहूत किया है, इस तरीके से आगे अगर ऐसी कोई बात नहीं आने पाए, नहीं तो विश्व हिंदू परिषद इसके लिए राष्ट्रीय आंदोलन करने के लिए तत्पर है। हम केंद्रीय नेतृत्व से बात करेंगे कि राजस्थान सरकार के खिलाफ एक आंदोलन तैयार करे और इसकी रूपरेखा तैयार हो। विश्व हिंदू परिषद हमेशा संतों के साथ है।
यहाँ और भी लोग हैं, मैं उनसे भी बात करूंगा, क्योंकि दुख होता है जब सुनते हैं कि जिनके आशीर्वाद लेने के लिए हम तरसते हैं वही आत्मदाह करते हैं, तो हम जा कहाँ रहे हैं। अगर यही मैं कहूँ ना, फिर ये हो जाता है कि तुम जातिवाद धर्मवाद छेड़ते हो। क्यों ना छेड़ूं धर्मवाद जब मेरे धर्म पर आंच आती है? क्यों ना छेड़ूं धर्म की बात जब मेरे ही धर्म के लोगों को प्रताड़ित किया जाता है? मेरे ही देश में, मेरी ही सरजमी पर जब मुझे प्रताड़ित किया जाए, आवाज कौन उठाएगा? सोते रहिए, किसी दिन तुम्हारा भी गला कट जाएगा। इसी के साथ मैं महाराज आपका शुभ नाम और जानूंगा।
ज्ञानेश गौड़, धर्माचार संपर्क प्रमुख, विश्व हिंदू परिषद।
विश्व हिंदू परिषद धर्माचार्य संपर्क प्रमुख।
धर्माचार संपर्क प्रमुख।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक संत ने आखिरकार ऐसे आताताई गूंगी बहरी सरकारों को, भ्रष्टाचारी सरकारों के आगे अपने प्राणों की आहुति दे दी। क्या मैं इन्हें कंस और रावण की संज्ञा में खड़ा कर सकता हूं?
कंस और रावण की संज्ञा में खड़ा करना भी मैं उनके लिए छोटा समझता हूँ। कंस और रावण के भी अपने एक शासन करने के नियम, उनकी एक मान्यताएं, एक सोच थी। ये उस नियम को भी ताक पर रख के उन्होंने और परे पहुँच चुके हैं ये लोग। ये विधर्मी लोग ये भूल गए हैं, जब महाराष्ट्र में एक संत की पालघर में हत्या होती है, उसका परिणाम धीरे ही सही परंतु परिणाम सामने सबके आगे आ चुका है। और ऐसे ही संतों का बलिदान, संतों का आत्मदाह, संतों की जो चीख निकलती है अंदर दिल से, वो व्यर्थ नहीं जाती है। ये सरकार जान ले। जो पालघर में संत की हत्या के बाद महाराष्ट्र सरकार का हाल हुआ है, उससे ज़्यादा बुरा हाल इस राजस्थान की कांग्रेस सरकार, इस भ्रष्ट सरकार। और ये तो छोटी सी बात है, अभी छोटी छोटी बातें कई इस सरकार के सामने आई हैं। पिछले दिनों हमने देखा जयपुर में हजारों साल पुराना लक्ष्मी नारायण मंदिर, मंदिर के ऊपर की शिखर पर उन्होंने एक मस्जिद घोषित करके मंदिर के ऊपर शिखर पे एक पुलिस लगा के लोगों को रोक दिया और मस्जिद में नमाज पढ़वाई। इतना अल्पसंख्यक बाद इसके दिमाग में, इतनी तुष्टिकरण इसके दिमाग में भरी पड़ी हुई है कूट कूट के इस गांधी परिवार, कांग्रेस के और वहाँ की सरकार के। ये इसका दुष्परिणाम इतना भयानक, इतना गंदा होगा कि भुगत नहीं पाएंगे।
एक चीज़ और बताइए, प्रशासन था उस जगह पे, क्या प्रशासन महाराज को आग लगाने से रोक नहीं सकता था?
बिल्कुल रोक सकता था। ये क्यों नहीं हुआ, कैसे हुआ?
मुझे
जब एक एसएसपी के आगे कोई भी एक नॉर्मल आदमी आग लगाने की कोशिश करता है, उससे पहले पुलिस प्रशासन उसे रोक लेता है।
रोक लेता है, रोक लेता है।
और वहाँ तो संतों ने पहले से घोषणा कर रखी थी, अगर हमारी नहीं सुनी तो हम इस तरह का काम कर सकते हैं। और टावर पर बैठे थे तीन दिन से। क्यों नहीं प्रशासन जागा, क्यों नहीं उन्हें उतारा गया, क्यों नहीं उनकी सुनी गई?
मुझे लगता है कि प्रशासन ने जानबूझ के ये आत्मदाह नहीं, ये हत्या है। इस संत की जैसे पालघर में किया, ऐसे हत्या की गई है इस संत की। आत्मदाह जब कर रहे थे तो प्रशासन क्यों सो रहा था? छोटी छोटी बात भी होती है, अगर हम आत्मदाह की घोषणा भी कर देती है तो घरों से खींच के ले जाके गिरफ्तार कर लिया जाता है। उन संत को क्यों नहीं रोका गया? इसमें बहुत बड़ा रहस्य है और ये एक जांच का विषय है जो सीबीआई इंक्वायरी की मैं मांग करता हूँ। और विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, सब अधिकारी लोग से बात करके हम लोग सीबीआई की जांच की मांग करेंगे। सारा जांच सामने क्लियर होके आएगी।
राजस्थान सरकार में एक संत की हत्या हो जाती है, मैं हत्या ही कहूंगा उसे, आत्मदाह नहीं कहूंगा, क्योंकि आत्मदाह तो आप समझते हैं कि कौन लोग करते हैं, लेकिन आत्मदाह के लिए अगर कोई मजबूर होता है तो उसे हत्या ही कहा जाएगा। और हत्या हुई किस चीज के लिए? ब्रज को बचाने के लिए। और इस ब्रज को बचाने का खाली ठेका इन संतों ने नहीं ले रखा। इन संतों ने सिर्फ सारे ठेके इन्हीं ने नहीं ले रखे, इस समाज के लोगों ने भी ले रखे हैं जो धर्म के लिए सिर्फ रोडों पर निकलते हैं। लेकिन इन संतों की भी सोचो, ये संत भी आपके लिए दौड़ते हैं, आपकी समस्याओं का समाधान ये संत करते हैं। जब संत ही सुरक्षित नहीं, जब संत ही सुरक्षित नहीं तो आप कैसे सुरक्षित रहोगे? जब ये आत्मदाह कर सकते हैं और इनकी नौबत ये आ गई कि आज संतों को आत्मदाह करना पड़ रहा है, तो आम जनमानस कहां जाएगा, सोचना पड़ेगा। और उस राजस्थान सरकार में तो कैसे कैसे वाक्य सुनने को मिलते हैं, ये तो सबको पता है कि आज वो हिंदुत्व को खत्म करने की कगार पर खड़े हैं। और मैं हिंद ये बार बार फिर कह रहा हूं कि धर्म की बात तो मैं जरूर करूंगा कि सनातनी हूं, और जब सनातन पर कोई उंगली उठाएगा तो मैं चुप नहीं रह सकता। अगर मैं चुप हूं तो इसका मतलब मैं कायर हूं, और कायरों की इस दुनिया में जगह नहीं है, उन्हें इस दुनिया से चला जाना चाहिए, उनकी जगह वही है। हमारे साथ महाराज से हैं। महाराज, आज एक ऐसे विषय पर हम बात कर रहे हैं कि एक संत ने ब्रज को बचाने के लिए और आत्मदाह कर लिया। दुख का विषय है कि आप जैसे श्री चरणों में दुनिया नतमस्तक होती है और आपको ही ऐसी परिस्थिति प्रकट हो जाए तो इससे बुरा दिन शायद इस संसार में देखने को नहीं मिलेगा। मैं क्या कहूँ महाराज, आप के बारे में दुनिया जानती है। क्या कहेंगे कि जब संत अगर आत्मदाह के लिए पहुंच जाता है तो कौन सी परिस्थिति होती है और ऐसा क्या परिस्थिति प्रकट हुई वहां राजस्थान सरकार ने ऐसा क्या वो किया? क्योंकि मैं तो इसे आत्मदाह नहीं कहूंगा, इसे हत्या कहूंगा कि राजस्थान सरकार ने इस, इनकी हत्या की। जब पाँच सौ इक्यावन दिन से वह आंदोलन कर रहे थे तो इन्हें बचाया जा सकता था।
देखिए, आज हम लोग सनातन धर्मी हैं, जीव भूत और सनातन। हमारे चींटी से लेकर ब्रह्मा परतंत्र सब सनातनी हैं। मुसलमान कितने दिन के आए हैं? चौदह सौ पंद्रह साल। ईसाई दो हज़ार बाईस हो रहा है। हम लोग सनातन हैं, हम सनातन में डंके की चोट से कह सकता हूँ, एक सनातन धर्म ऐसा है जो कहता है डंके की चोट सर्वे भवन्तु सुखिनः, प्राणियों में सब सद्भावना हो, विश्व का कल्याण। ऐसा कोई राष्ट्र, ऐसा कोई धर्म नहीं है जो कह सकता है विश्व का कल्याण हो। जैसे पाकिस्तान, चीन हम लोग से भारत पर नज़र डला है, तो हमारे शास्त्र कहता है विश्व का कल्याण, पाकिस्तान का, चीन का, सबका कल्याण हो। ये हमारा सनातन धर्म, ये डंके जो है, इसलिए हमारा सनातन धर्म विश्व का प्राणियों में सद्भावना, चाहे कोई है एक सौ, एक सौ आए, चाहे चींटी हो, चाहे ब्रह्मा पतंग हो, सिंह हो, बाघ हो, सर्प हो, एक दूसरा विरोधी है, उसका भी जीव मात्र में ये, ये हमारा सनातन। इस डंके की जो जितने धर्म हैं, धर्म के विरोधी हैं। कांग्रेस तो शुरू से धर्म का विरोधी है, सनातन धर्म हिंदू का विरोधी है। जो आतंकवादी का था पहले क्या कहता पप्पू, जिसको कहते क्या नाम है, राहुल, वो का विदेश में जाकर हिंदुओं को बदनाम कर, हमारे सैनिक को बदनाम कर, भारत को बदनाम करता है।
राहुल गांधी।
उल्लू को पट्टों को तुम चले जाओ अपने नानी के यहाँ रहो। भारत को हम, हमारे सनातन धर्म ऐसा है जो कितना बड़ा उदार है।
महाराज एक बीच में कहूँगा कि मेरे एक संत की हत्या हो गई और कोई बोलने को एग्री नहीं। अगर यही कुछ दूसरे धर्म में कुछ हो ऐसा हो जाता तो शायद देश में बवाल उत्पन्न हो जाता, और इस संत के लिए कोई बोलने को राजी नहीं राजनेता।
देखो, हम भारत को माता कहते हैं, अमेरिका माता, चीन माता में हम भारत को माता, इस भारत माता कोई आक्रमण होता है, कोई शिकायत करता है, कोई ये कहता है, मैं तो, तो हमारा शास्त्र कहता है साधुओं को एक हाथ में माला हो तो दूसरे हाथ में भाला होना चाहिए। हमारे सभी ऋषियों ने शास्त्र शस्त्र रखा है। भगवान राम साधु भेष में निकले हैं, लेकिन शस्त्र को नहीं छोड़े हैं। धर्म पर साधु भेष में है, लेकिन धर्म पर आचरण आचरण आया तो उन्होंने लंका में जाकर आतंकवाद धर्म विरोधी को उन्होंने नष्ट किया। हमारे कृष्ण केवल बंसी बजाने वाले नहीं, समय आया तो चक्र भी धारण किए धर्म के विरोध में। इसलिए अन्य जो है सनातन, हम भारत को माता कहते हैं। लंका माता सुने, चीन माता, हम भारत ऐसे भारत में आक्रमण होता है। और जो कुछ नेता जो हैं, चाहे कांग्रेस हमारी सेना पर आक्रमण करता है, शंका मानता है, प्रमाण दे, उल्लू के पट्टे तुम सब उल्लू के पट्टे हैं जो सनातन धर्म का विरोधी है। मैं तो हमारे शास्त्र में कहा, मैं नहीं कह रहा हूँ, हमारा शास्त्र कहता है संत, संत मरा है, जो देश के लिए, राष्ट्र के लिए, समाज के लिए हुआ है। तो पार्वती जी कह रहे हैं, भगवान शंकर के संवाद में आया है, संत, पहले संत आया, संत शंभु, शंकर जी का, संत शंभु श्री पति अबा, वहाँ विष्णु का जो विरोध, राम कृष्ण का जो विरोध करता, शंकर जी संत को विरोध, पार्वती जी कहते हैं उसको जिभ्या काट लेना चाहिए। नहीं शक्ति हो तो जिभ्या काट, नहीं तो कान में उंगली की निकल जाओ। तो हमारा तो कल जो सनातन धर्म को राम कृष्ण का विरोधी, सनातन धर्म का ऐसे विरोधी को जो एक को जो आतंकवादी राम कल्पना नहीं, राम की कल्पना सिब्बल उल्लू के पट्टा सिब्बल गए, इसको तो जिभ्या काट लेना चाहिए। चाहे दिग्विजय हो चाहे पप्पू हो, जो राम कृष्ण का विरोधी आतंकवादी सनातन का उसे जिभ्या का, ये हमारी कमी है। आज हमारी कमी जनता, आप जैसे बोल रहे थे, साधु संत ही केवल नहीं है, ये जनता क्या कर रहे हैं? हम लोग ये खून नहीं पानी हो गया हिंदू समाज के सनातन में, जो इतना आतंक हो, मुसलमान एक हो जाते हैं, हम लोग एक नहीं होते हैं। किसकी कमी है? आज हिंदू की कमी नहीं रहता तो ईसाई हमारे यहाँ राज नहीं करता। आज हिंदू की कमी नहीं, कमी नहीं रहती, मुसलमान हम पर राज नहीं करता है। ये हमारी कमी है। आँख बनते देव देव आलसी पुकार, इसलिए ईंट का जवाब पत्थर से इस समय आ गया है। जो बहुत ब्राह्मण चाहे साधु हम लोग कहते यज्ञ करते शांति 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 का समय गया। अब तो हिंदुओं को जो कहूँगा खून नहीं पानी है, उठो, अब शांति, अब क्रांति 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 का पाठ पढ़ोगे तब तुम्हारी गुंजाइश नहीं। तो क्या कहा है, छोड़ दो, वो मोदी चले जाएंगे, अयोगी चले जाएंगे मठ में, और वो चले पहाड़ में चले गए, तो कौन है? इसका मतलब जैसे औरंगजेब ने हमारे बहु बेटे इज्जत और धन लूटा लूटा मंदिर, वैसे तुम लोग हिंदुओं को मैं चैलेंज हिंदुओं को तुम्हारी वही दशा होगी हिंदुओं, जैसे औरंगजेब ने किया, इसे सतर्क हो जाए हिंदुओं को मैं चेतना चेतना देता हूँ। इस तरह से जो वो क्या कहा, अभी तो कोई साधु हो तो उसको गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो। और ओवैसी क्या बोला, उसका बाद पंद्रह दिन समय दे दो हम हिंदुओं को देख, उसको क्यों नहीं गिरफ्तार किया, उसको फांसी क्यों नहीं दिया जाता? सिब्बल का तो उसको फांसी, जो इस निंदा करता है पूरे विश्व में इस निंदा को उसको फांसी दिया जाता है, देता है कि नहीं? अरब में देता है, पाकिस्तान में देता है कि दिया। जो इस निंदा सिब्बल किया, जो इस निंदा का रामकृष्ण कल्पना किया, उसको क्यों नहीं फांसी दिया जाए? न्यायपाल का क्या करता है अनुसार न्यायपाल का का प्रकार का अधिकार है कि नहीं? तुम एक वो बोल दी, क्या नाम है, कौन अभी आ, लड़की बोली थी, अभी चला था ना मुसलमान, उसको
नूपुर शर्मा।
नूपुर शर्मा बोल दिया, तो भी जो नूपुर शर्मा ऐसा बोल, जो सत्य था वही बोली है। और सिब्बल ये सब जो बोलते हैं उसको क्यों नहीं गिरफ्तार किया, उसको क्यों नहीं गला काटने के ऑर्डर दे हिंदू। अरे हिंदू समझ जाओ, समझ जाओ, नहीं तो औरंगजेब जिस तरह से तुम आक्रमण, मोहम्मद गोरी जैसे आक्रमण किया, वैसे मुसलमान तुम पर लगे हुए हैं। वो तो शुक्र भाजपा आ गए, न दूसरा शासन आता औरंगजेब सबके घर में तलवार ये सब तैयार था, दूसरा पार्टी आता सब हिंदुओं का कत्ल उसी दिन शुरू हो जाता। ये लो, मैं तो हिंदुओं से प्रार्थना करूंगा, अरे हिंदुओं जगो, शांति से आप क्रांति का तब ईंट का जब पत्थर से दोगे तभी तुम्हारी गुंजाइश, नहीं तो तुम्हारा हिंदू महा पाकिस्तान उधर है, चीन विरोध लात मार के हिंद महासागर में चले। इसलिए हिंदू सतर्क हो जाए। मैं तो हिंदुओं से एक हम बाबा जी हूँ, सनातन की रोटी खाता हूँ, इसे सनातन धर्म के नाते हिंदुओं की रक्षा करना, समाज की देश की रक्षा, भारत की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। इसलिए मैं सबसे साधु होकर अंतरा पसार के हिंदुओं जगो और ईंट का जवाब पत्थर दे, नहीं तो ऐसी स्थिति है मुसलमान तुम लोग इज्जत लूटेगा, धन लूटेगा, मंदिर तो होगा, ऐसी परिस्थिति नहीं आनी चाहिए।
ये थे हमारे साथ फूलडोल महाराज। मैंने कहा ना कि संतों के अंदर जो पीड़ा है अब वो बाहर निकल रही है और संतों का दुख अगर इस संसार में और इस देश में झलक रहा है तो आप समझ जाइए कि कितना बड़ा घोर संकट इस समाज पर आ चुका है। और हमारे साथ महाराज हैं जो इन पहाड़ों में हो रहे अतिक्रमण और अर्थात खनन को रोकने के लिए आंदोलन कर रहे हैं। शुभ नाम जानूंगा पहले तो आपका।
दास को गोपेश कृष्ण दास गोपेश बाबा कहते हैं।
गोपेश बाबा, जैसा कि देखा गया विजय महाराज ने आत्मदाह कर लिया। बड़ा दुख होता है जब संत आत्मदाह करता है और वो भी सामाजिक कार्य के लिए, और समाज जगता नहीं। कब तक सोता रहेगा ये समाज?
हम कितने जगह हैं वही प्रश्न होता है जीवन में, क्योंकि मैं जगूंगा तो समाज जगेगा। क्योंकि यह प्रश्न जो आपका है बड़ा सुंदर है, क्यों समाज का ठेका तो हम लोग नहीं ले सकते, लेकिन स्वयं का हम ठेका ले सकते हैं। मैं कितना जगा हूँ वो ठाकुर जी देखेंगे। मैं कितनों को जगा पाने की शक्ति मेरे में है, मैं जगाने की चेष्टा भी करूँगा, लेकिन मेरा कर्तव्य कर्म का मैं निर्वहन स्वयं कर पा रहा हूँ या नहीं, यह सबसे पहली बात आती है। और समाज तो सोया ही है, सोया ही रहता है। कुछ ही लोग होते हैं जागृत करने की दृष्टि से, और भगवत कृपा से हमेशा गुरुजनों के आग्रह से, गुरुजनों की आज्ञा से, उनके निर्देशन से, उनके माध्यम से दिए गए उपदेशों से कोई लोग, कोई विरले ही लोग जाग पाते हैं, अथवा भगवान किसी किसी विशेष पर ही कृपा वो कर पाता है, क्योंकि उनका कृपा का सभी अधिकारी हैं।
लेकिन जागृत कोई कोई ही हो पाते हैं, क्योंकि उपदेश सब लोग सुन रहे हैं, लेकिन उस पर चलने का कार्य कुछ ही लोग कर पाते हैं। इसी क्रम में विजयदास बाबा आज हम लोगों के बीच में नहीं हैं, वह हम लोगों की कमी के कारण से ही है, क्योंकि हम लोग संगठित होकर के इस विषय पे, क्योंकि पिछले 2000 सन 2004 से खनन की बात चल रही है। परम पूज्य रमेश बाबा महाराज जी के नेतृत्व में, ब्रज के सभी प्रतिष्ठित महापुरुषों के नेतृत्व में खनन बंद हो ऐसे आंदोलन होते रहे हैं और वह क्रम अभी तक चल रहा है। पिछली सरकारों में लगभग 80 परसेंट के करीब 2008 तक 9 तक हम लोगों ने में एक 80 परसेंट पर्वतों पर खनन बंद हो गया, ऐसी एक विजय प्राप्त भी हुई थी। लेकिन 20 परसेंट आदि बद्री कनकांचल जो राजस्थान क्षेत्र में ही आता है, तो उस क्षेत्र में कुछ खनन रह गया था, तो उस पर लगभग 9 से 2009 से फिर 12 में, फिर 13 में, फिर 14 में, 15, इस प्रकार से वो लगातार उन पर बीच बीच में हम लोग चेष्टाएँ करते रहे। बाबा के नेतृत्व में ही हरिबोल बाबा वहाँ हमारे हरिबोल बाबा हैं एवं उनके साथ पचासों संत और भी हैं, तो वह सब लोग अनशन, धरना, प्रदर्शन कई चीज़ें करते रहे और लेकिन वो प्राय नाकाम होते रहे। इस बार इन सब चीज़ों से दुखी होकर के कि देखा कि वार्ता करते हैं फिर विफल हो जाती है, आंदोलन करते हैं ध्वस्त कर दिए जाते हैं आंदोलन, तो इस बार जो है सत्रह तारीख को, पिछले महीने की सत्रह जुलाई को हमारे संतों ने, चौदह संतों ने अल्टीमेटम दिया कि अब हम सब लोग आत्मदाह करेंगे। आत्मदाह की बात आती है तो सरकार विचलित होती है और ये संत आत्मदाह करेंगे तो बड़ा नुकसान होगा, तो वार्ता का क्रम आरंभ करती है। तो हम लोगों को 18 तारीख को बुलाते हैं। हमारा भाव था कि हम सीधा मुख्यमंत्री से मिलेंगे, हमारे संतों का, हमारे सभी आंदोलनकारियों का, क्योंकि यहाँ लोकल का स्तर नहीं है कि उसको ख़त्म किया जा सके। तो संत मुख्यमंत्री जी कहीं बाहर थे, तो विश्वेंद्र सिंह जो कि पर्यटक मंत्री हैं राजस्थान सरकार में, उनको मुख्यमंत्री जी ने इस वार्ता के लिए आगे हमारे पास भेजा। उनसे वार्ता हुई। वार्ता में क्योंकि पहली बार ही उनसे वार्ता हो रही थी इस विषय में, हमने उनसे कहा आपके हक में है, आपके जिम्मेदारी में अगर ये चीज़ आती हैं और आपके कंट्रोल में ये सब चीज़ें होती हैं तो आप अविलंब हमारे इन आराध्य पर्वतों का, जहां हमारे प्रियालाल ठाकुर प्रियालाल ने लीला की है एवं भगवान श्री कृष्ण, क्योंकि ये वो जो क्षेत्र है ब्रज का उत्तराखंड क्षेत्र है, भगवान श्री कृष्ण ने वहाँ पर अपने माँ माता पिता नंद बाबा यशोदा के लिए वो कह रहे हैं हमें तीर्थ यात्रा में जाना है, तो भगवान बोले कि अब इनको हम घुमाने की दृष्टि से जाएंगे, तीर्थाटन को जाएंगे तो हमारी लीला भूमि, लीला का क्रम बिगड़ेगा। तो उन्होंने सभी तीर्थों को, विश्व के सभी तीर्थों को ब्रज में लाकर स्थापित किया, वहाँ दर्शन कराया। तो ऐसा ऐसा वह क्षेत्र उत्तराखंड में जितने तीर्थ हैं वह क्षेत्र उस जहाँ पर धरना चल रहा था अथवा जहाँ खनन हो रहा है वो उत्तराखंड क्षेत्र ब्रज का वहाँ पर विराजमान है। <coughs> वहाँ आदि बद्री, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, देव सरोवर सब कुछ वहाँ पर विराजमान है। तो उन पर्वतों में खनन हो रहा था, तो वह आराध्य पर्वतों का जो खनन है वो संतों से देखा नहीं जा रहा था, क्योंकि धर्म के अनुसार तो ठाकुर जी की लीला स्थली को खनन के द्वारा उजाड़ दिया जा रहा है, दिया गया। वह क्षेत्र 25% से ज़्यादा जो लीला भूमियाँ रही हैं ठाकुर जी वे नाश हो गई हैं। ये ऐसा विषय है कि एक बार ख़त्म हो जाए तो पुनः जागृत वहाँ वो चीज़ आ नहीं सकती। पहाड़ है, पहाड़ को हटा दिया जाएगा पुनः वो पहाड़ बन नहीं सकता। तो धर्म परायणता के कारण से, कर्तव्य परायणता के कारण से, हमारी ठाकुर जी और ठाकुर जी के धाम में कोई अंतर ना होने के कारण से, एक ही ठाकुर है, चाहे वो धाम के रूप में हो चाहे वो साक्षात हो, तो जो हमें साक्षात उपलब्ध ठाकुर है उसका वो लोग नाश कर रहे हैं, कर रहे थे। तो उनकी जब हजारों ट्रक जाते हुए देखते थे तो विजयदास बाबा बहुत व्यथित थे, वार्ताओं के दौर प्रायः विफल होते गए। तो उन्होंने अंतोगत्वा यह निर्धारित किया कि अब मैं यह देख नहीं सकता, और उन्होंने अपने वार्ता के दौर चल रहे हैं, लेकिन दिख जाता है, वो पहले वार्ताओं में रहे तो दिख जाता है कि कौन वार्ता सफल होने वाली है और क्या होने वाला है। तो वो वार्ता विफलता की ओर दिखाई दी और उन्होंने अपना आत्मदाह, आत्म उन्होंने अग्नि अपने शरीर में लगा ली। जैसे ही अग्नि शरीर में लगाते हैं तो उसी दिन नोटिफिकेशन जारी भी हो जाता है। तो बाबा ने कहा था कि करो या मरो, मरूंगा तो शायद कुछ हो जाए, तो उस भावना, लेकिन वो अच्छा नहीं हुआ क्योंकि बहुत अच्छे संत थे वो, हमारे बीच में अब नहीं है। आत्मदाह किया। तो हमारा आग्रह यही है कि इन सभी संतों से, सरकारों से, क्योंकि 10 महीने पहले गहलोत ने कह दिया था कि यह वन क्षेत्र घोषित कर दिया गया है, तो लेकिन वो नहीं हुआ। वो उन दस महीनों को जिन लोगों ने मैनेज किया, उनकी भावना को पूर्ण नहीं होने दिया मुख्यमंत्री जी की, उन सब लोगों के तथ्य हम लोगों के पास आ गए कि वो करोड़ों करोड़ों रुपए में बिक गए हुए लोग थे। उनको इतना पैसा खिलाया गया, कई मंत्री उसमें हैं, बहुत मुख्य मुख्य अधिकारी उसमें हैं, उन सब के खिलाफ सीबीआई की जांच बैठे, क्योंकि वो इतने बड़े लोग हैं, सीबीआई से कम उनकी जांच कहीं से भी किसी भी प्रकार से करने की चेष्टा करेंगे तो वो सब मैनेज कर लेंगे। तो केंद्र सरकार से
महाराज महाराज एक चीज़ और कहूँगा, जब जब इस सृष्टि में संतों ने आत्मदाह किया, प्रलय आ गई, ये तो आप लोग जानते हैं, हम लोगों को आप लोगों ने सिखाया है। अब फिर एक संत ने धर्म को बचाने के लिए, इस संस्कृत को बचाने के लिए आत्मदाह किया। अब सरकारों पर प्रलय आएगी या कैसी प्रलय होगी?
अब प्रलय का कोई एक रूप नहीं होता। प्रलय वैचारिक भी आती है, प्रलय आध्यात्मिक भी आती है, प्रलय सर प्रत्यक्ष में पृथ्वी को उटल पलट करने की भी आती है, महाभारत, ये सब प्रलय तो है। कोरोना क्या है? ये प्रलय ही है कि हम धर्म को हम क्षय होते हुए देख रहे हैं, अपने कर्तव्य कर्मों से हम विमुख होते जा रहे हैं। हम अपने, क्योंकि जिस कारण से हम लोगों की उत्पत्ति हुई है, हमें केवल परमात्मा की ओर जाने के लिए उत्पत्ति है, उस कारणों को हम जो जिन कारणों से भगवान की तरफ हम जा सकते हैं, माता पिता की सेवा करके, राष्ट्र की सेवा करके, धर्म की सेवा करके, गाय की सेवा करके, संतों की सेवा करके, धर्म के संस्कृति को बचाने की सेवा करके, वह सब हम लोग प्राय बहुत कम लोगों में ही देख पाते हैं। तो इतने बड़े पैमाने पर एक अनियमितताएं हो रही हैं। हम जीवन को जीवन की तरह नहीं जी रहे, केवल जानवर की तरह जी रहे हैं, भोग और उपभोग में ही जी रहे हैं। तो वह ऐसी स्थिति में तो ये सब होना, कोरोना आना, जल प्रलय आना आदि आदि इस प्रकार की जो वैचारिक, क्योंकि बुद्धि में अपवित्रता आना, ये सब उसी का परिणाम है। ये प्रलय ही चल रही है। और एक संत ने विशुद्ध मात्र केवल और केवल ब्रज के पहाड़ों को बचाने के लिए, ब्रज की संस्कृति को बचाने, जो धरोहर ठाकुर जी हमको देकर गए वो हम लोगों से छिन रही है और हम लोग कुछ नहीं कर रहे। वो बाबा तो सीधा सीधा ठाकुर जी की गोद में बैठे हैं अभी।
अब इनकी इस स्थिति में लाने के कारण हम सब भी हैं, इस धरा पर, इस ब्रज क्षेत्र में जो ब्रज के मानने वाले भी हैं। क्यों? क्योंकि वो बाबा पाँच सौ इक्यावन दिन से हम लोग चेष्टा कर रहे हैं, 2004 से हम लोग चेष्टा कर रहे हैं, संत लोग चेष्टा कर रहे हैं, लेकिन समाज सोया हुआ है। कुछ लोग जागृत हैं तो वो जागृति थी तो कुछ 80% हम कई साल पहले बचा पाए, अब कुछ जो 20% बाकी है वह भी हो जाएगा, क्योंकि उनको पता है कि ये बवाल बहुत बढ़ने वाला है, संत समाज आक्रोशित है, उनके हृदय में तो इस समय प्रलय ही चल रही है, क्योंकि इनकी आहुति जो हुई है, इन्होंने जो अपने प्राणों की आहुति दी है वो व्यर्थ जाने वाली नहीं। और ये दृढ़ता से हम भी कह देते हैं कि पूरा संत समाज इस इनकी इन भावनाओं को जब तक पूरी तरह सुरक्षित नहीं हो जाती तब तक वे आंदोलन जारी रखेंगे एवं इनकी आत्महत्या, इस आत्मदाह करने के कारणों का निवारण सीबीआई के माध्यम से जब तक नहीं होता तब तक आंदोलन जारी रखेंगे। और सच्ची श्रद्धांजलि उसी दिन होगी जिस दिन उन दोषियों को दंड प्राप्त होगा।
जैसा कि देखा कि संतों की आह निकल रही है, दुख मन से जिन्होंने जो वर्णन किया आप समझ सकते हो, लेकिन समाज को भी अब जगना पड़ेगा। और भगवान श्री कृष्ण की इस धरोहर को जब हम वृंदावन आते हैं ठाकुर जी के दर्शन के लिए तो हम ललायत रहते हैं, लेकिन उनकी धरोहर को बचाने के लिए हम अग्रसर नहीं हैं तो ये हमारा सोना ही कहा जाएगा। और अगर हम सोते रहे तो एक दिन हम सोते ही रह जाएंगे। और संतों ने तो अपना काम चालू कर दिया, अब समाज की बारी है, जगना होगा आपको, वरना कोई सोते हुए सुला के चला जाएगा और आप देखते रह जाओगे, आपके घरों पर भी कब्जे हो जाएंगे। और ये तो सरकार है गूंगी बहरी हैं, और राजस्थान की सरकार तो वैसे भी गूंगी बहरी है, वहाँ पर न संतों की सुनी जाती है न हिंदू धर्म की सुनी जाती है, वहाँ सुनी जाती है तो सिर्फ वोट बैंक की, और वोट बैंक के कारण ही यह खनन हो रहा है, क्योंकि नोट मिलते हैं वहाँ से। इसी के साथ मैं दीपक सारस्वत, policekiaawaz news। जय हिंद, जय भारत।